पंजाब से हैं परमिंदर जी स्वागत है आपका आदाब भाई पंजाब वालो बोलिये सर जी सर वालेकुम स्वागत आपका भाई बहुत बहुत जैहिन स्वागत आपका जी मेरे कुछ थोड़ी प्रावलम है मैं आज को बताना जाता हूँ ज़िए विक साभ पिज कंएãy connection हो चैनल हम ओर दूसरा जी मेरे जूड़कैसरी थूड़ा खुट्अ रहता है जी ब्यभर पौट्रन का जिए तो मेईर को यूड़कैसरी आपका था ठीक है उम्र कितनी है ठीक है सर यूरेटर क्या बता रहा है यूरिक एसिड बढ़ा जाता है यूरिक एसिड वालों को सबसे पहले खटी चीज बंद कर देनी चाहिए उससे यूरिक एसिड की कमी होने लगती है और कंटॉल भी हो सकता है और एक नसका बता रहा हूँ वो आपके यूरिक एसिड को भी कम करेगा और पेशाब के जो पीला आता है उसमें भी फाइदे मन्द है एक तो यह कि पेशाब जिनको पीला आता है सबसे पहले वो दो से ढ़ाई लीटर पानी रोजाना पी कर देगे उससे भी पेशाब में बड़ा फाइदा होता है और इससे यूरिकर को भी बहुत फाइदा होता है इंफेक्शन में भी बहुत फाइदा होता है तो अगर सिर्फ पानी पीने से आपका पेशाब साफ हो जाता है दो ढ़ाई लीटर तो फिर कोई इलाज की जरूरत नहीं है और देखिए एक आती है लाजवन्ती लाजवन्ती एक दवा का नाम है बहुत मशूर दवा है बारिक बारिक दाने होते हैं पानी में डालो तो पानी जम जाता है मुँ में डालो तो मुँ से निकलना मुश्किल हो जाता है एक दम उसमें एक लुआप पैदा होता है और वो तार बनाता है चिपचिपा पदार निकलता है उसे जो मुँ को भी जाम कर देता है तो एक आती है लाजबनती और एक आती है अलसी ये दोनों चीज़ें सो सो ग्राम खरीद लें और इनको बारीक पाउडर बनाकर रख लें और एक आता है नमक जैतून ये नमक जैतून अलग रखें दो चुटकी नमक जैतून पानी में मिलाएं और आदा चम्मच लाजबंती और अलसी का जो पाउडर है ये खाएं और ये नमक जैतून असली नमक जैतून लें ये पानी पी लिया करें तो आपको फाइदा होना मुम्किन है इल्यास सहाब है जी स्वागत है आपका असलाम अलिकूं वालेकूम असलाम सर्थ वाले असलाम अलिक्षे हैं क्यों खाब? बड़ा अल्ला का इसान आप फरमाएं कैसे हैं? बहुत अल्यास में शुक्राइब आप दॉआ है और ख़ती डगारे आदिया है और ये शुक्ता मज़ा है ये हमें पता है ये कि जी सहाब आइज इसे मुम्मात के लेंगी अपीन भी भी हमारे इस स्वागत है लेशन और जीरा ज्यादा इस्तमाल करें देगे हमारी जो खवातीन हैं महिलाएं हैं वो इतनी सी अद्रक लेती हैं इतना सा लेशन और इतना सा जीरा इतनी अद्रक इतना लेशन और इतना थोड़ा ज्यादा जीरा सालन में डाला करें तो इससे खटी रकारें भी आना बंद हो जाती है हाजमा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और इजावत बहुत अच्छी होती है सौफ खाया करी चबाके खाने के बाद ये पहले दस्तूर था कि खाने के बाद सौफ और नारियल महमानों को दिया जाता था ये चीज़ें भी हमें हाजमे में और एसी डिटी में कब्ज में बहुत फाइदा करती है